आज है बुद्ध और तारी है आज 29 एपरिल आईए अब हम अपना काम शुरूब करते हैं उन्वान है हमारा लिखिये और रंग भरिये यहां पर आपको एक कस्वी नजर आ रही है जिसमें एक मचेरा कश्टी पे बैठके मच्वियां पकड़ने दर्या में गिया हुआ है लेकिन उसकी कश्टी मुकमल नहीं है तो हम उसको मुकमल करते हैं ते से शुरू किया तीर के निशान की पैर भी करते हुए तमाम नुक्तों को आपस में मिलाते हुए हम दाएं से बाएं तरफ जाएंगे वाव ओ गुद देखा मैंने कितना अच्छा किया दुबारा करते हैं ठीक है नुक्ते पे अपने फैंसिल को हम रखेंगे तीर के निशान की पैर भी करते हुए तमाम नुक्तों को आपस में मिलाते हुए दाएं से बाएं तरफ जाएंगे और देखिए उन्सकी कश्टी को हमने मुकमल कर दिया हम अब नीची आजाएं नुक्ते से शुरू किया तीर के निशान की पैर भी करते हुए दाएं से बाएं तरफ आएंगे फिर से नुक्ते पे पैंसिल को रखा नुक्ते के निशान से शुरू किया तीर के निशान की पैर भी करते हुए दाएं से बाएं तरफ आना है हम इसी तरह हमने अपना सारा काम मुकमल करना है तीर के निशान की पैर भी करते हुए दाएं से बाएं तरफ आना है इस तरह हमें बे बनाने की आधी शकल का पता चल जाएगा हम असानी से आपने आग आने वाले हरूफ की ट्रेसिंग कर सकेंगे और उसको लिठ सकेंगे यह है आपकी उर्दो की किताब उर्दो खुश हती सिलसिला और इसका हम पेस्ट सफ़ा नमबर पांच खोलेंगे सफ़ा नमबर पांच यह है आपका आज का घर का काम जिसको आपने अपनी मामा के पास बैट के मुकमल करना है प्यारी सी ट्रेसिंग करनी है एंडेन खल रिंग ओके कश्टी में आपने रंग भरने है अपन डाउन अपन डाउन और मचेरे में भी और मचली में भी ठीक है अलाफिस